हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। Kenya versus Botswana Africa T twenty cup का है ये गेम एंड खेला जाएगा फिर से एट नायरोबी जिमखाना। सारे गेम्स इस टूर्नामेंट के यही खेले जाएंगे एंड ये है एक और मुकाबला यहाँ पे। कल का ये गेम होगा इंडियन टाइम 12 PM नून को, तो वही हिसाब से याद रखिएगा ज्वाइन करने के लिए अपने सारी की सारी लीग। स्टार्ट करेंगे पिच कंडीशंस के साथ। उसके पहले याद रखिए कि आप हमारे साथ टेलीग्राम पर जुड़ जाएं। टेलीग्राम का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, at the rate FantasyCricPro. Final team आपको वहीं पे मिल जाएगी। साथ साथ में याद रखिए to hit the like button and bell icon ज़रूर हिट करिएगा ताकि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आते रहें। अब चलते हैं आज के पिच कंडीशंस की तरफ। तो एवरेज स्कोर है यहाँ पे 144। लास्ट गेम के बाद ये एवरेज स्कोर बढ़ गया, उसके पहले अबाउट 135 था। बट फिर भी मेरे हिसाब से यहाँ जो बैटिंग कंडीशन है, जो स्ट्रॉन्गर टीम है केन्या, अगर पहले बैटिंग करती है तो इसको एक्सीड कर सकती है। अगर बोट्सवाना पहले बैटिंग करती है तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो थोड़े से कम रन। चेजिंग वेन्यू है एंड वैसे हमने यहाँ पे देखा है कि एक जो बाउंड्री है लेग साइड पे वो काफ़ी शॉर्ट है, तो बैटर्स ज़्यादातर वही बाउंड्री को टारगेट करने की कोशिश करते हैं एंड मैं कुछ वैसा ही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वापस इस गेम में। याद रखिए कि आप MyMaster11 पे साइन अप कर ले, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आपको मिल जाएगी फ्री एंट्री कॉन्टेस्ट की एक्सेस TNPL के हर गेम में। साथ साथ में जो लीडर बोर्ड कॉन्टेस्ट है एंड डिपॉजिट कॉन्टेस्ट है वो भी कल से शुरू हो जाएंगे, तो इंश्योर कि आप साइन अप करें एंड पार्टिसिपेट करें। काफ़ी कम कंपटीशन है इस ऐप पे एंड साथ साथ में आप जीत पाओगे ऐसे कुछ खास prizes like the Creta bike, तो बहुत कुछ है आपके लिए ऑफर पे, तो मिस मत करेगा। एंड अब चलते हैं आज की टीम की तरफ। स्टार्ट करेंगे कीपिंग सेक्शन से। एम्बाजो यहाँ पे एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस है। याद रखिएगा एस सिंह जो है लास्ट गेम में बैटिंग का मौका ही नहीं मिला इन्हें, तो वो एक प्रॉब्लमेटिक फैक्टर बन सकता है, इसलिए अभी के लिए एम्बाजो के साथ जा रहा हूँ मैं। बैटिंग इनकी ऑलमोस्ट लगभग गारंटीड है। बैटिंग सेक्शन में कॉलिन्स ओबोया 100 मिस किया इन्होंने लास्ट गेम में, 96 मार के गए। एंड आर पटेल जो अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं, वापस इनका एक बड़ा मैचअप है इस गेम में। आउट हुए हैं शॉ को वन ऑफ थ्री एंड एक विकेट, एक बार विकेट गवाया इन्होंने इन्हें। वापस याद रखिए शॉ ओपनिंग बॉलर है। लास्ट गेम में नकरानी के सामने इनका एक मैचअप था, ओपनिंग बॉलर भी थे वो भी, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस बात को आप ज़रूर याद रखिएगा। जीएल में आप चांस ले सकते हो इन पे, बट क्योंकि बाकी की बॉलिंग काफ़ी वीक है बोट्सवाना की, small league and base team में रिस्क लेके मतलब नहीं है। तो बाकी की टीम की तरफ चलें तो यहाँ पे मोतलांका, अगर आप थ्री बैटर ऐप्स पे खेल रहे हो जैसे MyMaster11, वहाँ पे मैं इन तीनों को लेके जा रहा हूँ। अब याद रखिएगा Dream11 पे मैं सिर्फ मिनी जीएल्स ज्वाइन कर रहा हूँ, जो मेरे स्मॉल लीग्स है अगर मैं खेलूँगा तो वो मैं खेलूँगा MyMaster11 पे, वहाँ पे मैं जाऊँगा तीसरे बैटर के साथ जो होंगे मोतलांका। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इन्हें पिक करके रखा हुआ है। तो अगर आप स्मॉल लीग्स खेल रहे हो तो यही ऐप पे खेलेगा, क्योंकि Dream11 पे लोग टेन वन वाली कॉम्बिनेशन लेके आएंगे एंड फिर आप कोई भी रिस्क नहीं ले सकते हो उस सिचुएशन में। बाकी की टीम की तरफ बढ़ें तो राकिब पटेल यहाँ पे एकदम ऑब्वियस चॉइस है। लास्ट गेम में थ्री ओवर्स भी डाले एंड टू डाउन बैटिंग की नंबर फोर पे, तो इंपॉर्टेंट बैटिंग पोजीशन, साथ साथ में एक्सेलरेट बहुत अच्छे से किए, बहुत सारे बाउंड्री बोनस पॉइंट्स भी मिले हैं यहाँ पे हमें इनसे। साथ में मसूरिया ये अच्छे फॉर्म में, लास्ट कुछ गेम से बॉलिंग भी पूरे ओवर्स कर रहे हैं, बैटिंग भी इंपॉर्टेंट पोजीशन पे, तो एकदम ऑब्वियस चॉइस है। नेल्सन ओदियाम्बो पहले गेम में नहीं डाला, दूसरे गेम में एक ओवर डाला, बट काफ़ी मार खाया इन्होंने, तो मैं तो नहीं एक्सपेक्ट कर रहा कि वापस ये डालेंगे, बट बैटिंग वन डाउन कर रहे हैं तो आप ट्राई कर सकते हो इन्हें कुछ टीम्स में इन रोटेशन, एज कुछ जो बॉलर्स है केन्या के वो कभी डालते हैं कभी नहीं डालते, वो एक तकलीफ हो सकती है। टी शो जैसा मैंने डिस्कस किया था यहाँ पे, अब काफ़ी लोग मोतलंका को लेके जाएंगे मिनी जीएल में, बट मिनी जीएल में मैं शो के साथ जा रहा हूँ एज ये जनरली चार ओवर्स डालते हैं एंड टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करते हैं, तो I think value के हिसाब से अच्छे हैं। वाइल मोतलंका में पता है कि केन्या के सामने भी जब लास्ट टाइम ये आए थे बारह रन बना के आउट हो गए थे, बट फॉर्म अच्छा है इनका, तो रिस्क मैं ले रहा हूँ इन पे मिनी जीएल पे। स्मॉल लीग में जैसे मैंने बताया MyMaster11 में मैं इनके साथ जाऊँगा। साथ में यहाँ पे है जेरार्ड, अब ये पेस बॉलर है, लेफ्ट आर्म पेसर, लास्ट गेम में वापस एक ही ओवर दो ओवर डाले थे इन्होंने जीरो फॉर फिफ्टीन, बट अच्छे लगे थे विद the ball and मुझे लग रहा है कि इनको यहाँ पे चांस मिल सकता है, तो अभी के लिए इन्हें बैक कर रहा हूँ। वाइल बॉलिंग सेक्शन में शेम नेगोचे एकदम ऑब्वियस चॉइस है, लेफ्ट आर्म स्पिनर है एंड बहुत ही इफेक्टिव खिलाड़ी है, तो इनको मैं ज़रूर पिक करूँगा इस साइड में। वी पटेल वापस ये लेफ्ट आर्म स्पिनर है, थोड़ा टॉसअप करके टॉसअप करते हैं बॉल को ये दोनों जो खिलाड़ी हैं। And GL captaincy vice captaincy choices है, लास्ट गेम में तीनों ने दोनों ने तीन से चार विकेट लिए थे। एंड that's in last game में एक ही ओवर डाला था इन्होंने, बट उस गेम में थोड़े बहुत रन खाए थे पहले ओवर में, हेंस उनको वापस मौका नहीं मिला था, बट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ पे चांस मिल जाएगा। वाइल मुकेत्सी है मेरे फोर्थ खिलाड़ी फ्रॉम बोट्सवाना। मैं यहाँ पे बैलेंस रख रहा हूँ टीम में ताकि जब आप सेवन फोर कॉम्बिनेशन के साथ दूसरे ऐप्स पे खेलो आप इस टीम को स्मॉल लीग में भी यूज़ कर सकते हो। Dream11 पे हरगिज़ ही स्मॉल लीग मत खेलना है, यहाँ पे टेन वन कॉम्बिनेशन के साथ जाना पड़ेगा एज एक टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है वाइल दूसरी टीम काफ़ी वीक है। उसके अलावा दूसरे चॉइसेस जो आप यहाँ से कंसिडर कर सकते हो, एक है ओदियाम्बो, जैसे मैंने मेंशन किया रोटेशन में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। ओबैंडा जब टॉप ऑर्डर फेल होगी केन्या की तो इन्हें मौका ज़रूर मिलेगा, इन्हें आप कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो। वाइल कीपिंग सेक्शन से ऑलरेडी मैंने सिंह को मेंशन कर लिया था even in the last preview. Captaincy and vice captaincy बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है मेरे हिसाब से, as Rakib Patel bowling and batting दोनों कर रहे हैं इंपॉर्टेंट पोजीशन में, तो रिस्क लेके मतलब नहीं है। एंड वाइस कैप्टन मैं अभी के लिए जा रहा हूँ नेगोचे के साथ, लास्ट गेम में पावर प्ले में भी डाला था, तो वो हिसाब से I think काफ़ी वैल्यू आपको दे सकते हैं। आपको सेफर जाना है तो आप ओबुया के साथ जा ही सकते हो। तो ये रही टीम की combination for mini GL and ये होगी ऑन Dream11, वाइल जो small leagues and base team है।
वो कुछ ऐसी होगी। एंड यहाँ पे जैसा आप देख सकते हो एक आधी चेंज है, उसके अलावा काफ़ी सिमिलर साइड है। जो बेस है वो सिमिलर है, खाली एक दो जो चेंजेस है वही किए हुए हैं, ज़्यादा कुछ खास चेंजेस नहीं है। यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा इस ऐप का इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ज़रूर डाउनलोड करेगा ये ऐप को, आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे जैसे बताया था at the start of the video. And Exchange22 पे अब तक ये गेम लाइव नहीं है, आपको मिल जाएंगे rupees fifty real cash on completing KYC, तो ये मौका मत मिस करिएगा। लिंक है Exchange22 का in the description of this video. And इस गेम का गोल्डन क्वेश्चन है, आपको क्या लगता है वापस सिमिलर क्वेश्चन कि कितने रन बनाएंगे कॉलिन्स ओबुया? लास्ट गेम में हाई स्कोरर बन के गए थे। इस गेम में प्रिडिक्ट करिए कमेंट्स में इस फॉर्मेट में आपको क्या लगता है कितने रन बनाएंगे वो। एंड जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and like button ज़रूर हिट करिएगा।